Hello friend, welcome back to the another video. तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एसएससी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन की ऑनलाइन अप्लाई फॉर्म प्रोसेस के बारे में। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये जो नोटिफिकेशन है आपकी रहने वाली है SSC CGL combined graduation level examination 2024। ये फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं। कैसे आपको SSC CGL का ये फॉर्म फिल करना है, आज की वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दिया जाएगा। अप्लाई करने का जो डेट रहेगी वो आपका ग्यारह छः दो हज़ार चौबीस से दस सात दो हज़ार चौबीस तक इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे SSC CGL का जो फॉर्म होता है वो आपको नया पोर्टल से फिल करना होगा, तो आपको नया रजिस्ट्रेशन भी करना होगा। ओल्ड जो पोर्टल होता है उसमें अगर आपने रजिस्ट्रेशन किया है तो वो रजिस्ट्रेशन आपका काम नहीं करेगा, आपको नया पोर्टल में नया रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको इस वाले वेबसाइट का जो लिंक होता है, नया जो वेबसाइट होता है, इस वेबसाइट का लिंक आपको प्रोवाइड करा दिया गया है हमारे वीडियो को डिस्क्रिप्शन में। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करने के लिए आप सिंपल यहाँ पे क्लिक करेंगे लॉगिन और रजिस्टर। तो सिंपली आप यहाँ पे लॉगिन और रजिस्टर में क्लिक कर लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इस पोर्टल में अगर आपने पहले रजिस्ट्रेशन किया है किसी भी फॉर्म को फिल करने के लिए तो आपको फिर से रजिस्ट्रेशन करने की कोई आवश्यकता नहीं है। अगर आपने इस वाले वेबसाइट में कभी रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आप रजिस्ट्रेशन करने की आवश्यकता है। अब रजिस्ट्रेशन करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे रजिस्टर नाउ का एक आपको बटन देखने को मिल जाएगा, इसमें आपको क्लिक कर देना है। इसके पश्चात आपका जो पेज होता है, न्यू पेज आपका खुल के आ जाएगा, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। वन टाइम रजिस्ट्रेशन करने के लिए सबसे पहले आपको पर्सनल डिटेल फिल करना होगा, पासवर्ड क्रिएट करना होगा, एडिशनल डिटेल फिल करना होगा, डिक्लेरेशन करके आपको फॉर्म को फाइनली सबमिट कर देना होगा या रजिस्ट्रेशन फॉर्म को सबमिट करना होगा। सबसे पहले आप यहाँ पे कंटिन्यू में क्लिक कर देंगे। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन जो फॉर्म होता है वो आपका स्टार्ट हो जाएगा। सबसे पहले आपको पर्सनल डिटेल फिल करना होगा। यहाँ पे आपको पूछा गया है do you have Aadhaar card, आपके पास आधार कार्ड है तो येस क्लिक करेंगे और आपका आधार कार्ड का नंबर आपको दोबारा फिल करना होगा। नहीं है आधार कार्ड तो सिंपली नो में क्लिक करेंगे। इसके पश्चात देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे नो में क्लिक करते हैं तो आपको टाइप ऑफ आइडेंटिफिकेशन कार्ड, इनमें से आपके पास कोई भी एक कार्ड होना चाहिए अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो। इसके पश्चात आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है, उसका जो नंबर होता है वो आपको इस वाले बॉक्स में फिल करना होगा। इसके पश्चात कैंडिडेट का जो भी नाम होता है वो आपको मैट्रिकुलेशन की मार्कशीट के अकॉर्डिंग दो बारी फिल करना होगा, पूरा नाम आपको एंटर करना होगा। इसके पश्चात आपको पूछा गया है आपने अपना नाम कभी चेंज किया है क्या है तो येस में क्लिक करेंगे और उस वाले नाम को एंटर करना है जो नाम आपने चेंज किया है, न्यू जो नाम होता है वो आपको एंटर कर देना है। नहीं तो आप यहाँ पे नो में क्लिक करेंगे। जेंडर सेलेक्ट करना है, मेल है फीमेल है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, कंफर्म करेंगे आपका जो भी जेंडर होता है।
डीओबी आपको सेलेक्ट करना है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होता है वो आपको इस कैलेंडर के माध्यम से ही सेलेक्ट करना है। तो सबसे पहले आपका जो भी यहाँ पे ईयर होता है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, मंथ सेलेक्ट करेंगे, डेट सेलेक्ट करना है आपका डीओबी का, कंफर्म कर लेना है या आपको वेरीफाई कर लेना है। फादर का नाम आपको फिल करना है, तो जो भी आपका फादर का नाम होता है वो आपको इस प्रकार यहाँ पे फिल करना है, कोई भी मिस्टेक नहीं करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप फादर का नाम फिल करेंगे, उसके पश्चात आपको कंफर्म करना है फादर का नाम। तो कुछ इस टाइप से आपको इस वाले बॉक्स में आपको कंफर्म कर लेना है आपका फादर का नाम। इसके पश्चात आपका जो भी माता जी का नाम होता है, माता जी का नाम आपको इसी प्रकार फिल करना है। दो बार यहाँ पे इसमें फिल करेंगे और इसमें दो बार आपको फिल करना है माता जी का नाम। मैट्रिकुलेशन का आपको यहाँ पे बोर्ड का जो डिटेल होता है वो आपको देना होगा। सबसे पहले आपका जो भी बोर्ड होता है वो आपको सेलेक्ट करना होगा। तो बोर्ड का जो लिस्ट होता है वो आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है बोर्ड मैट्रिकुलेशन का, कंफर्म करना है आपका जो भी बोर्ड होता है वो आपको कंफर्म करना है। रोल नंबर फिल करना है, जो भी आपका मैट्रिकुलेशन का रोल नंबर रहा, रहा होगा वो फिल करेंगे, कंफर्म करेंगे आपका रोल नंबर। पासिंग का ईयर आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है, पासिंग का ईयर आपको कंफर्म करना है। दो बार यहाँ पे जो भी डाटा आप फिल करेंगे वो आप यहाँ पे दो बार फिल करेंगे। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका हाईएस्ट लेवल ऑफ एजुकेशन क्या है वो आपको सेलेक्ट करना है, मतलब कि आपने हाईएस्ट क्वालिफिकेशन आपका क्या है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। इसके पश्चात आपको यहाँ पे कंफर्म करना है आपका जो भी हाईएस्ट एजुकेशन क्वालिफिकेशन होता है वो आपको दो बार यहाँ पे कंफर्म करना होता है। इसके पश्चात कैंडिडेट का मोबाइल नंबर फिल करेंगे, मेल आईडी आपको फिल करना है, किसी और का आपको मोबाइल नंबर मेल आईडी नहीं फिल करना है, खुद का mail ID mobile number fill करके सिंपली आप डाटा को सेव एंड नेक्स्ट में क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो नेक्स्ट स्टेप आता है पासवर्ड क्रिएट करने का, तो आप पासवर्ड सिंपल सा जो पासवर्ड होता है वो आप क्रिएट कर सकते हैं। पासवर्ड आपको क्रिएट करने के पश्चात आपको एडिशनल डिटेल फिल करना होगा। एडिशनल डिटेल फिल करने के लिए आपको सबसे पहले आपका कैटेगरी सेलेक्ट करना होगा, दो बार आपको कंफर्म करना होगा आपका कैटेगरी। नेशनलिटी यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे, आपका जो भी नेशनलिटी होता है वो आप यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट करेंगे। इसके पश्चात देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क, आपका बॉडी में किसी प्रकार का कट या मार्क का निशान है तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं। अगर आप विकलांग हैं तो यहाँ पे येस में क्लिक करके विकलांगता का यहाँ पे जानकारी दे सकते हैं, जैसे कि टाइप ऑफ डिसेबिलिटी, विकलांग का क्या प्रकार है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। विकलांग नहीं है तो सिंपली आप इस वाले बॉक्स में नो में क्लिक करेंगे। इसके पश्चात अगर आप विकलांग हैं तो यहाँ पे आपका जो डिसेबिलिटी का जो सर्टिफिकेट नंबर होता है इस वाले बॉक्स में देना होगा। यहाँ पे आप अपना जो एड्रेस होता है पूरा एड्रेस आप इस वाले बॉक्स में फिल करेंगे। यहाँ पे मैं डाटा सैंपल के रूप में फिल करके दिखा रहा हूँ। स्टेट आपको सेलेक्ट करना होगा, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना होगा, एरिया का पिन कोड आपको सेलेक्ट करना होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको ऊपर के स्क्रॉल करना होगा। इसके पश्चात आपको डाटा को सेव एंड नेक्स्ट में क्लिक कर देना होगा। इसके बाद अगला जो स्टेप होता है वो आपका यहाँ पे डिक्लेरेशन का। डिक्लेरेशन करने के लिए आपको यहाँ पे I agree में क्लिक करना होगा। इसके पश्चात आप यहाँ पे सबसे पहले प्रीव्यू देखेंगे। प्रीव्यू देखने के बाद आपको फाइनली यहाँ पे सबमिट कर देना है। यहाँ से आपका जो रजिस्ट्रेशन का जो प्रोसेस होता है वो आपका कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद अगला स्टेप होता है वो आपका फॉर्म अप्लाई का।
अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जैसे रजिस्ट्रेशन फॉर्म कंप्लीट हो जाता है, इसके बाद आप इसका जो डैशबोर्ड होता है इसमें आप जैसे लॉगिन हो जाएंगे तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। सिंपल यहाँ आपको ऊपर के स्क्रॉल करना है, then यहाँ पे आपको लाइव एग्जामिनेशन वाला जो सेक्शन होता है इसमें आपको आ जाना है। अभी देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे एसएससी जो सीजीएल होता है इसका जो लिंक होता है वो आपका एक्टिवेट नहीं हुआ है। जैसे आपका लिंक एक्टिवेट हो जाएगा तो यहाँ पे आपको उसका जो डिटेल होता है वो आपको देखने को मिल जाएगा। Then यहाँ पे अप्लाई का जो लिंक होता है वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। कुछ इस टाइप से देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि यहाँ पे combine higher higher secondary level examination 2024। तो कुछ इस टाइप से अप्लाई का जो लिंक होता है यहाँ पे आपको साइड में देखने को मिलेगा, बस उसमें आपको क्लिक कर देना है। इसके पश्चात आपका जो फॉर्म होता है वो आपका अप्लाई हो जाएगा। फोटोग्राफ सिग्नेचर अगर अपलोड करने के लिए बोला जाएगा तो आपको फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे फॉर्म को फाइनली सबमिट कर देना है। अभी यहाँ पे लिंक एक्टिवेट नहीं हुआ है SSC CGL का, जिसके कारण यहाँ पे मैं अप्लाई करके आप लोगों को नहीं बता पा रहा हूँ। जैसे यहाँ पे लिंक एक्टिवेट हो जाएगा तो नेक्स्ट जो वीडियो होता है वो मैं लेके आऊँगा। उस वीडियो में मैं बताऊंगा कि फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर को कैसे अपलोड करना है और आपको कैसे यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करना है SSC CGL का। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। जानकारी अगर आपको पसंद आएगा, वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करेंगे ऐसे ही अपडेट पाने के लिए।